नमस्कार, मैं Preeti Kadyan शहर की पांच बड़ी खबरों के साथ Kaithal tv के इस खास बुलेटिन में आपका स्वागत है। तो आइए शुरू करते हैं। भर से सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है। वीडियो में एक लड़की पुंडरी के विधायक रणधीर गोलन और अपने खुद के ताऊ धर्मपाल सैनी पर जान से मारने के आरोप लगा रही है। लड़की वीडियो में अपना नाम भावना बता रही है। लड़की का कहना है कि उसने 2019 में लव मैरिज की थी, जिसके बाद से ही पुंडरी विधायक रणधीर गोलन और उसके ताऊ धर्मपाल सैनी उस पर और उसके पति पर जानलेवा हमले करवा रहे हैं। लड़की लोगों से अपनी मदद के लिए अपील कर रही है। कैथल में आज लघु सचिवालय के सामने एक युवक पर कैंचियों से हमला किया गया। मामला पुरानी रंजिश का बताया जा रहा है। फिलहाल लड़के को सरकारी अस्पताल में भर्ती करवा दिया गया है, जहां पर उसका इलाज चल रहा है और आगे की जांच में पुलिस लगी हुई है। हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन के प्रति हरियाणा के युवाओं का गुस्सा दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है और इसी सिलसिले को लेकर आज कैथल के अलग-अलग सेंटर से बच्चे इकट्ठा होकर पंचकुला के लिए रवाना हुए हैं। वहां पर वो एचएसएससी के कार्यालय का घेराव करेंगे। बच्चों का कहना है कि उनका विरोध एचएसएससी द्वारा जारी किए गए परिणाम में गड़बड़ी को लेकर है। कैथल में वैक्सीनेशन अभियान जबरदस्त गति पकड़े हुए है। महज चार दिन में ही वैक्सीनेशन के मामले में कैथल जिला पूरे हरियाणा प्रदेश में सोलहवें स्थान से ग्यारहवें स्थान पर आ गया है। इस सामाजिक कार्य में आमजन के साथ-साथ सामाजिक संगठनों का सहयोग भी लिया जा रहा है। अब ऐसे में यह कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि कैथल जिला उपायुक्त का ये फॉर्मूला पूरे जिलावासियों के लिए सुरक्षा कवच बन गया है। लड़कियों की शादी की उम्र 18 से 21 साल करने पर लोगों की अलग-अलग प्रतिक्रियाएं मिल रही हैं। जहां इस, इस फैसले पर कुछ खाप पंचायतें इसका विरोध कर रही है, वहीं कैथल के आईजी कॉलेज की छात्राओं ने इस फैसले का स्वागत किया है। उन्होंने अपनी खुशी जताते हुए कहा है कि इससे लड़कियों को और ज़्यादा पढ़ने का मौका मिलेगा और उनकी आम समझ में भी बढ़ोतरी होगी। ये थी आज की शहर की पांच बड़ी खबरें। अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करिए। शुक्रिया।